इस बार सावन का महीन बड़ा ही खास रहने वाला है क्योंकि सावन की सुरूआ सोंबार के दिन तथा सरवार्थ सिद्धी योग में होगी इस बार पूरे 29 दिनों तक सिभ भक्त महादेप की आराधना कर अपनी मनोकामनाय फून कर सकते हैं जोतिस आचारे पंडित पंकज पाठक ने लोकल 18 को बताया कि इस बार सावन में नक्चत्र कई अध्भुत सावन को बना रहा है जो सावन को बहुत खास और सुब बनाने वाला है ये सावन लगबग बहुततर बर्सवाद बन रहा है इस सावन में अगर विदी विदान से भादेव की भक्ति करने के लिए बगवान शंकर के लिए मास जो है सरसरेक्ट माना जाता है मैं सभी बगवान बोले नात के दियम बटी करते हैं हमका पूजन करते हैं हमारी समस्त मनों कामनाई फूर्न होती है अंतार का ऐसा को उसा सुप नहीं है जो बगवान शंकर की स्रावाण से CAS श्रावन मास का समापन हो रहा है दूसरा इस महिने में पांच सोंबार पहें है और 29 दिन काilik श्रावन का बनना इस साह लाह हैं पहला स्रावन सोंबार hasn इस दिन श्रवन नक्षत्र में सुधी योग, पृति योग और सरवार्त सुधी योग पढ़ रहा है। इस प्रकार की उत्तम योगों में श्रावन का माज प्रादम होने जारा है। श्रावन का जो अंतिम तौंबार है, जो पांजवा तौंबार है, वह उन्नीस अगत के दिन पढ़ने जा रहा है, उस दिन भी श्रावन नक्षत्र में सिद्धी योग है, तो यह श्रावन नक्षत्र और सिद्धी योग में प्रादम हो रहा है, और सिद्धी योग में ही इस पुरे एक महीने तक मिट्टी के शिविलिंग पार्थव शिविलिंग ना बना तक है तो नर्वदेश्वर जो शिविलिंग रहता हुसता पूजन करें या इस्पटिक के शिविलिंग का हमको पूजन करना चाहिए बिदीवत दूर्दही शहे सक्कर इत्र गुलाबजल अश्टगंग इस्ट्यादी से भगवान को प्रधत प्रत किश्णान कराईए उनका रुद्र पाट के द्वारा किसी ब्रामन के सहिंग से अविशेक करें फिर भगवान को पूल, माला, दूबा, बिलपत्र, अकाओ, दतूरा, कमिलपत्र, भवान, इत्यादी भगवान को समर्पित करना चाहिए इस प्रिकार जदीवत भगवान का पूजन करने के बाद भगवान जी जो बिवन सुतियां कही गई है लिंगाश्त कहे, रुद्दाश्त कहे, शिवतांडव कहा गया है, शिवाश्त कहा गया है इन इस तुतियों से वगवान को प्रसंद कर सकते हैं, महामरप्तुन्जे का जब और जो महामंत्र कहा गया है ओम नमस्यवाय तो महामंत्र का यदि अभी चावन के महिने में जब करते हैं नो निश्यती हमारे जीवन में सुथ चांती पम्रक्ती की जाब्ती होती है फोले नाथ प्रसन होंगे और आपकी सभी मनों कामनाओं को पूर्ण करेंगे